दोस्तो अपना ग्यान और बढ़ाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो हर हर महादेप ओम नबशिबाय जै भूले की दोस्तो साबन का पावन पवित्र महीना चल रहा है शिब भक्तों में बड़ी जोरो शुरो के और खुशी के साथ यात्राएं प्रारंब हैं अगर शास्तरों की बात करें तो भगबान शिब को सबसे ज़्यादा जो प्रिये है वो अपने भक्ते हैं और कोई नहीं भग्तों के बिना शिब भी अधूरे हैं आपको बता दे भग्बान शिब को प्रसन करने के लिए उनकी कई ऐसी सामगरी और पसंदिदा चीजे हैं जो अगर भग्बान शिब के समरपित अरपित की जाएं तो भोले बाबा आपके सपनों में आ जाते हैं और आपको बड़दान देते हैं दोस्तो ऐसे ही कुछ खास चीज है वो है दुर्बा घास, शास्त्रों में बताया गया है कि दुर्बा अम्रत के समान होती है, लंबी आयू के लिए आप शिबलिंग पर दुर्बा घास चड़ा सकते हैं, धन प्राप्ती हे तू, सरकारी नौकरी हे तू, आप दुर्बा घास दुर्बा घास शिबिलिंग पर अबश्य चड़ाएं। आज जरा सभी मिस मत करना। इस वीडियो को आपको पूरा जरूर देखना है। आज मैं आप लोगों को धूप घास के जो चमतकारिक प्रियोग हैं वो बताऊंगा। ये प्रियोग आपके जीबन को बदल करके रख देंगे। जी हाँ ये आपके जीबन को बदल करके रख द तो दोस्तो धूब घास चमतकारिक शक्तियों से भरी होती है, स्वेम इसकी जड़ पर देवी गंगा बसती है, इसके गुप्त जानकारी बहुती कम लोगों को होती है, धूब घास देवी दुर्गा तथा प्रभू श्री गनेश को चड़ाई जाती है, इससे देवी भगबान गनेश जी अत्यंति प्रसन होते हैं, और प्राचीन शास्त्रों में इसके अंगिनत चमतकारिक फाइदे बताए गए हैं, तो इन मैंसे मैं आप लोगों को कुछ आयरवेदिक फाइदे बताऊंगा, कुछ तांतिरिक फाइदे भी बताऊंगा, कुछ इसके धार् तो आपको करना क्या है? इस लाप को पाने के लिए सबसे पहले तो आपको हमारे वीडियो को लाइक करना है और सची दिल से कमेंड बॉक्स में जरूर लिख देना ओम नभशिवाई अगर आप भी भगबान शंकर जी को दिल से मानते हैं तो ओम नभशिवाई जरूर लिखना अब ऐसा क्यों करना है? क्योंकि दोस्तो जितने भी पीड़ पौधी बनसपती हैं ये सब भगबान शंकर जी के द्वारा ही उत्पन किये गए हैं दोस्तों जो धूब घास है हमारे भारत बरश में दिखती है और बहुत ही आसानी से मिलती है और ये जो धूब घास है आप कहीं भी जाएए, किसी भी इस्टेट में जाएए, किसी भी राजी में जाएए, किसी भी देश में चले जाएए, धूब घास आपको मिल ही जाएगी धूप गास की एक खास बात है ये कम पानी में पनब जाती है अर्थात इसमें कम पानी लगता है ये कम पानी में ही अपना जीबन यापन कर लेती है और जिस जगह पर धूप गास थोड़ी सी लगा दी जाए उस जगह पर पूरी तरीके से फैल जाती है दोश तो आजकल तो लोग अपने घर की सुन्दर्था को बढ़ाने के लिए इसी घास का प्रियोग करते हैं ताकि घर का बाता बरण सुखुमय बना रहे और दैब्बी शक्तियों का वास हो जाए तो आईए इसके अलोकिक फाइदों को जानते हैं सरव प्रथम इसके आयरुवेदिक प्रियोग बताऊंगा फिर मैं आप लोगों को इसके दैब्बी चमतकारिक प्रियोग बताऊंगा और ये दोनों प्रियोग आपको जानना बेहदी जरूरी है इसके प्रियोग जानने के बात आप जो है डॉक्टरी दभा की तरप नहीं भ जो लोग अपनी साधना को संपन्ने करते हैं, ऐसे लोग धूप घहस का प्रियोग करते हैं। और वो चाहते हैं। उन्हें भूख ना लगी, लंबे समय तक उन्हें प्यास ना लगी, और उन्हें काने की जरूरत ना पड़े। तो ऐसे ब्यक्ति आज भी जो जंगल में संत महत्मा लोग रहते हैं, ऐसे लोग धूब घास के रस का प्रियोग करते हैं। धूब घास का रस निकाल करके पीने से 21 दिनों तक भूक नहीं लगती। आप 21 दिनों तक बहुती आसानी से आप अपनी साधना को संपने कर सकते हैं। हमने एक अपने गुरू से इसके बारे में चर्चा की थी, इसके बाद ये शरीर की तासीर को ठंडा रखती है। जैसे किसी कारण बश अभी गर्मी का सीजन चल रहा है। गर्मी की सीजन में हमारे शरीर में काफी लू लग जाती है, हमारे शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, हमारे शरीर की तासीर बढ़ जाती है, गर्मी का टेंपरेचर बढ़ जाता है और हम परिशान हो जाती है। इसके लिए हम बहुत सारे दबा भी प्रियोग मिलाते हैं थंड़क प्राप्त करने के लिए, लेकिन उससे हजार गुना फाइदा ये धूब घास देती है, ये शरीर की तासीर को थंड़क प्रदान करती है, आपको इसके लिए क्या करना होता है, एक कप रस धूब घास का न कितना भी टेंपरेचर बड़ा हो, गर्मी का केबल आप देखना, आदी से एक घंटे के भीतर में तुरंत कम हो जाएगा, और आपके शरीर को काफी हलका लगेगा, आपके शरीर का काया कल्प भी करने का काम करती है, कैसी भी तेज गर्मी हो, उसे दूर कर देगी, दोस्तो बनस्पती शास्त्र में इसके बारे में इस पश्ट लिखा है, कि इसका प्रती दिन एक कप रस दो सप्ता तक पिया जाए, तो बबा सीर की बीमारी जड़ से समापत हो जाती है, यह जिने खून की समस्या हो, खून में कोई परिशानी है, बह बीमारी भी ठीक हो जाती है, इनका पढ़ने में मन नहीं लगता, और आप चाहते हैं कि उनका पढ़ने में मन लगे, या फिर जो याद करते हैं, बह शीगर उन्हें याद हो जाए, अर्थात, याद किया हुआ भूले ना, तो ये बुद्धी को कम्प्यूटर से भी ज़्यादा तेज करने का काम करती ह तो इसके लिए करना क्या होता है? आदा कप की मातरा में इसका रस निकालना होता है, और बच्चे को केबल साथ दिनों तक पिलाईए, ये बुद्धी को तीरिव कर देता है, दोस्तो भगबान श्री गणेश की बुद्धी की तरह ही आपकी भी बुद्धी बढ़ जाएग इसका प्रती दिन रस पीने से मन को शांत रखता है, जैसे मन में आपके चड़चड़ापन, गर्मी के कारण, किसी कारण वश, तो ये मन को शांत रखता है, यहां तक की आयरुवेद में सांस और बीपी की बिमारी को भी ये ठीक करने का रामबाण दबा कही गई है, इसका आप इसके लिए पूरा जरूर देखना, वीडियो को आदे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है, क्योंकि अधूरा ग्यान हमेशा खतरनाक साबित होता है, दोस्तो अधूरा ग्यान लटकती तलबार की तरह ही होता है, इसलिए जानकारी पूरा होना जरूरी है, और जानक इसके जड़ को पीस करके दूप घास का जो सफेद धूप घास होती है, इसकी जड़ को पीस करके तिलख लगाने से ये बुद्धी को इस्तिरी रखता है, चहरे का तेज बढ़ाता है, आप आकरशन का केंद्र हो जाते हैं, ये चहरे में चमक को बढ़ाने का काम करता है, जीबन के सारे कश्टों को दूर करेगी, तो इसे गनेजी या दुर्गा मातों को चड़ा करके अगर प्रसाथ या धन पेटी में आप रखते हैं, तो ये धन की कमी को दूर करता है, परस में रख लीजिए दुर्गा मातों को चड़ा करके गणेजी को चड़ा करके या फिर धन इस्थान पर इसे रखिए दोस्तों ये शाक्षात माता दुर्गा के सरूप कही गई है धूब घास ये कोई साधरन घास नहीं है इसकी जड़ में सोयम गंगा मा बसती है इसलिए दोस्तों ये महा पवित्र कही गई है जिस इस्थान में होती है उस इस्थान को पवित्र कर देती है घर में हो तो घर को खुब सूरत बना देती है बाता बरंड सुख मै हो जाता है देवी देपताओ की किरपा बरसती है जहां पुष्प नक्षत्र में पीस करके गुप्त प्रियोग बता रहा हूं हमेशा काम आएगा याद रखिये तो इसे रभी पुष्प नक्षत्र में इसकी जड़ को पीस करके इसका रंग निचोड करके अगर पीते हैं तो स्वता ही ये शरीर को जितनी भी आपके शरीर में दिख सकते हैं हम जो जानकारी आपको बताते हैं वो 100% सत्य होती हैं और आपको रभी पुष्प नक्षत्र इस बर्ष में कब है आपको मिल ही जाएगा ये भूत प्रेत देवी देपता जितनी भी देवी शक्ति कही गई हैं आशुरी शक्ति कही गई है इसका रस पीने के बात ये स्वता ही दिखाई देने लगते हैं मैं तांतिरिक प्रियोग इसलिए पेड़ पौधे के बताता हूँ ताकि आप लोगों की रूची इसमें बढ़े दोस्तो नपुंग शक्ता मिटाने के लिए और संतान प्राप्ति के लिए भी इसका प्रियोग होता है नपुंग जड़ को कमर में बांधने के लिए बोलें एक महिने तक बांध करके रखें तो जो संतान ठहर जाती है अर्थात ये जो गर्ब बाहर हो जाता है इसे रोकने का काम करते हैं दोस्तो ये भी कहा जाता है इसे सप्ता में अगर दो बार पी लेते हैं तो ये शरीर को कई पिरका प्राचीन समय के लोगों को जरूर देखा होगा जो कि सौ बरस तक जीते थे और सौ बरस तक उन्हें उनकी उमर का पता ही नहीं चलता था अर्थात ये शरीर को यंग रखने का काम करता है बुड़ापे को रुकने का काम करता है दोस्त धूप घास कोई साधरन घास नहीं है ये चमत कारिक शक्तियों से भरी होती है भगबान भोलेनात ने ऐसा बरदान दिया है कि जो ब्यक्ति सच्चे हिर्दै से दुरुबा घास की साथ गाट से बनी मालाओ को गणेजी को अर्पित करता है तथा उनके गले में पहना देता है तो जितनी भी भगतों की उसे करोड़ पती होते देन नहीं लगती सोना चांदी हीरा मोती महंगे रतनों से भी जादा कीमती है दुरुबा घास भगबान गणेश को एक घास मात्र अर्पित कर देने से वो इतना प्रसन हो जाती है कि आप अनुमान भी नहीं लगा सकते भगबान गणेश को मोदक से भी प्रिये है धूब घास दोस्तों अगर आप सची दिल से भगबान गणेश को मानते हैं तो एक लाइक जरूर करें और कमेंड बॉक्स में सची दिल से लिख देना जैश्री गणेश